तो ये कॉमन सेंसिकल सी चीज़ है कि जो इतनी एनर्जी Global Warming की वजह से दुनिया में जमा हो जाए, उसको कहीं ना कहीं तो जाना है, किसी किसी तौर पे उसको मैनिफेस्ट तो करना ही पड़ेगा। वो जैसे मैंने पहले आपको बताया था एक मॉड्यूल में कि इवेपोरेशन ज़्यादा हो जाती है क्योंकि टेम्परेचर ज़्यादा है, इवेपोरेशन यकीनन ज़्यादा हो जाएगी, सॉइल मॉइस्चर कम हो जाता है, वो मॉइ वो इवेपोरेशन और उसकी मतलब सबसे बड़ी बात तो ये है कि सारा तीन चौथाई तो आपका पानी ही पानी है ना, तो अगर थोड़ा सा ज़्यादा इवेपोरेशन हुई इसमें से तो बहुत ज़्यादा वेपर्स जो हैं वो ऊपर जाएंगे हवा के अंदर, और वेपर्स की एनर्जी यकीनन ज़्यादा है, तो वो सारी एनर्जी कहाँ जाएगी? तो उसका कोई ना कोई ऐसा नेचर ऐसा वो करती है तरीक़ा कि वो किसी तरह से वो एनर्जी स्क्वीज़ हो जाए। तो वहाँ पे वेस्ट में एक बड़ा एल नीनो, ला नीनिया, दो फिनोमेना जो बड़े मशहूर हैं कि जहाँ एनर्जी ज़्यादा हुई वहाँ से जो जो हवा का रफ्तार थी और उसकी वजह से सारा वेदर जो था ईस्ट कोस्ट पे या वेस्ट कोस्ट पे वो चेंज होता है, फ्लक्चुएट होता रहता है, कभी इधर तूफ़ान ज़्यादा आ रहे हैं, कभी उधर तूफ़ान ज़्यादा आ रहे हैं। तो बहरहाल वो तो मैनेजेबल था, वो एक नेचुरल फिनोमेना था जो चल रहा था। अब इस Global Warming की वजह से अब एनर्जी कुछ ज़्यादा ही हो गई है। अब वो वहाँ पे वो ईस्ट कोस्ट और वेस्ट कोस्ट का अमेरिका का जो प्रॉब्लम था वो तो बहुत पुराना प्रॉब्लम है। अब ये जो नए प्रॉब्लम्स दूसरी जगह दुनिया में शुरू हो गए ना, जहाँ पे कभी इस किस्म की चीज़ें हमने देखी ही नहीं थी। जैसे मैंने एक मॉड्यूल में आपको कराची के बारे में बताया था और बाकी जगहों पे भी देखें तो ऐसी चीज़ें हो गई हैं कि बड़ा अजीब सी, जहाँ पे कभी तसव्वुर ही नहीं था इन चीज़ों का, ऐसे सैलाबों का, ऐसे फ्लड्स का, ऐसे हरिकेन्स का, ऐसे तूफ़ानों का, तो वहाँ पे अब देखी जा रही हैं। कुछ जगह ऐसी है जहाँ पे पहले भी आते थे और अब उनकी इंटेंसिटी इतनी ज़्यादा हो गई कि बहुत ही विशस हो गए। जैसे जापान में और जैसे फ़िलीपींस में। फ़िलीपींस में अभी कुछ साल पहले तूफ़ान आया था, उससे बड़ा तूफ़ान आपने कभी देखा ही नहीं था उन लोगों ने। और तो फ़िलीपींस ऐसी जगह है पे जहाँ पे ये आपके जो वो बिल बोर्ड्स लगाते हैं ना, जो निशान जो सड़कों के पास जो एडवर्टाइज़ करने के लिए, वो कपड़े के बनाते हैं कि जैसे ही पता चला कि तूफ़ान आने वाला है वो उसको रोल करके नीचे रख लेते हैं ताकि वरना वो बिल्कुल टूट जाते हैं। अगर सादा कोई स्टील का बोर्ड होगा वो तो ऐसे उड़ा के ले जाएंगे कि कुछ हद कोई वो बात ही नहीं है।
उस जगह पे इतना ज़बरदस्त तूफ़ान आना और उसकी तबाही वगैरह वो तो कभी पहले नहीं देखी थी। अब मैं और भी कुछ एग्जाम्पल दिखाऊंगा, तो इस मॉड्यूल में सब एग्जाम्पल्स ही हैं। शुरू में मैंने एग्जाम्पल्स जो कलेक्ट की थी वो नॉर्थ अमेरिका के लिए कलेक्ट की थी, उसके बाद सारी जो दुनिया भर की बहुत सारी ऐसी एनामलीज़ हैं, वेदर एनामलीज़, उनको मैंने कलेक्ट किया। तो आप देखें कि क्या क्या निशानात हैं, फिंगरप्रिंट हैं Global Warming के। इन सब को देखने से ही अब पहली मरतबा यहाँ ये हुआ, पहली मरतबा यहाँ बारिश नहीं पड़ी थी वहाँ पड़ी, पहली मरतबा जहाँ स्नो नहीं हुई थी वहाँ इतनी स्नो ज़्यादा हो गई। अब दो हज़ार तेईस मार्च में वो जगह कैलिफोर्निया के अंदर जहाँ पे अगले पिछले अट्ठारह साल से पानी नहीं पड़ा था, तो जितने भी रिजर्वायर थे वो बिल्कुल खुश्क होने लगे थे। इतने खुश्क हुए थे कि वो जो उनका जो बिजली बनती थी ना वहाँ पे सबसे बड़ा डैम जो वहाँ पे, उसमें से बिजली रुकने के ख़तरात थे। बंद तो नहीं हुए थे लेकिन सिर्फ वो उस उतना पानी रह गया था कि सिर्फ बिजली बना सकें। उसके अलावा जो पानी देते थे दूसरे लोगों को उन्होंने बंद कर दिया था कि अब पानी नहीं है, तो जब तक कि पानी नहीं आता सिर्फ बिजली बनेगी और कुछ इसमें इसका इस्तेमाल नहीं होगा पानी का। तो वहाँ पे अब दो मार्च 2023 के अंदर इतनी बर्फ़ पड़ी है, इतनी बर्फ़ पड़ी है कि जो ऊपर में लोग रहते थे पहाड़ियों के अंदर, वो उनको बड़ी परेशानी, बल्कि कुछ ऐसी डेथ्स भी हुई हैं वहाँ पे कि वहाँ से निकल नहीं सके। वो छः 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 बारह बारह फीट बर्फ़ वहाँ पे पड़ना और उस बर्फ़ का मेल्ट होना, पहले तो पड़ना पड़ना बड़ा, उसकी वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम क्रिएट हो गए थे, और उसके बाद जब मेल्ट हुई है और वो कैलिफोर्निया जो है उसकी सॉइल जो है बहुत ही सॉफ्ट है, तो वो बिल्कुल बह जाती है, सारे घर बह जाते हैं, लोग मर जाते हैं, रोडें बह जाती हैं। तो अब वो वो मेल्ट होना शुरू हुई तो वो प्रॉब्लम दूसरा स्टार्ट। अब ये 18 साल में पहली मर्तबा हुआ है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो Global Warming related energy है वो किसी तरह निकल के बाहर आ रही है। तो ये कुछ कुछ एग्जाम्पल हैं वैसे अमेरिका के जो पिछले कुछ दस बीस साल के अंदर ऐसे एग्जाम्पल नज़र आए थे। तो हर एक को देख के अंदाज़ा होता है कि कभी कभी न्यूयॉर्क सिटी में जितनी गर्मी पड़ी थी 1999 के अंदर और फिर उसके बाद से बढ़ती चली जा रही है, तो वो वो भी उसी एनर्जी का ताल्लुक़ है उससे, Global Warming के ताल्लुक़ है उससे। जहाँ मैं मैं रहता हूँ डेलावेयर में, हमेशा साल में कोई 10-20 इंच बर्फ़ पड़ना तो बहुत आसान सी बात थी, इस दफ़ा बिल्कुल नहीं पड़ी, ज़ीरो। इस दफ़ा नहीं बल्कि गुज़श्ता 2-3 साल से बहुत ही कम बर्फ़ पड़ पड़ी है अभी। हाँ, अब ऊपर देखें, नॉर्थ में देखें, 2023 के अंदर इतनी बर्फ़ पड़ी है इस साल कि बस लोगों को बहुत परेशानी उसकी वजह से हुई है। तो ये बड़ा अजीब सा वायलेंट सा पूरा वेदर सिस्टम हो गया है। अभी बहुत सारी ऐसी ऐसी लिस्ट हैं, इन सब लिस्टों को पढ़ने की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन अगर आप ये ताज़ा तरीन बेहतरीन जो देखें ना वो ये है कि दो मार्च 2023 मार्च 2023 उसमें अभी मलावी में, मलावी साउथ अफ्रीका का, साउथ अफ्रीका नहीं सेंट्रल अफ्रीका में एक जगह है मलावी, वहाँ पे ये तूफ़ान आया है जो पहले कभी आया ही नहीं था इस तरह का तूफ़ान, इतना ज़बरदस्त तूफ़ान।
और काफ़ी सारे जान का माल का सारा नुकसान हुआ। अब 2022 के जुलाई अगस्त सितंबर में जो जितने यहाँ पे पाकिस्तान में तकलीफ़ हुई थी फ्लड्स की वजह से, वो तो वही था ना कि कुछ तो पानी ऊपर से आ रहा था जो ज़्यादा हो गया ग्लेशियर मेल्टिंग की वजह से, बाकी पानी जो ये ये मानसून जो चले हैं, मैं जुलाई जुलाई 2022 में कराची में था। अब मैं देख, अब कराची में बिल्कुल बंद होके बैठ गए थे क्योंकि सड़कें बह गई, वैसे ही सड़कें नहीं हैं कराची में, तो बाकी पानी आ गया तो सिर्फ बग़ैर किश्ती के एक मोहल्ले से दूसरे मोहल्ले में जाना मुश्किल हो जाता है। तो मैं बैठ के सिर्फ वो वेदर देख रहा था। अब कभी कभी ऐसा होता था, कभी मैं कराची का वेदर या पाकिस्तान का वेदर देखूं तो एक फ्रंट मानसून का जो इंडिया से चला, साउथ इंडिया से, फिर ऊपर आया, फिर पाकिस्तान में आया, हैदराबाद के पास, फिर साउथ में आ गया। एक फ्रंट कभी कभी ऐसे पूरे मानसून के अंदर ऐसा आ जाता था और उसमें भी थोड़ी सी आधे आधे इंच बारिश को दो तीन सेंटीमीटर बारिश हो गई, बस that's about it, that's all the rainy season in in Karachi. अब मैं बैठा हूँ जुलाई 2023 के अंदर और देख रहा हूँ स्क्रीन में अपनी कि वो तीन लाइन अप हुए हुए हैं, तीन फ्रंट्स। वो एक आया उसने तबाही मचाई, वो भी ख़त्म नहीं हुआ था कि दूसरा आ गया, दूसरा आई उसने तबाही मचाई। कराची तो खैर खैर शहर है थोड़ा सा, तो थोड़ी बहुत बचत बचत हो जाती है, कुछ थोड़ी सड़कें नाम की हैं लेकिन है तो सही। थोड़ा सा आप ऊपर जाएं सिंध के अंदर तो वहाँ तो ऐसे ऐसे जगहें हैं जहाँ पे बिल्कुल आइसोलेट हो गए थे लोग अपने अपने गाँवों में, उस दरिया के सिंध में तुग़यानी और ऊपर से जो पहाड़ियों बलूचिस्तान से जो रेले आते थे पानी के, तो उनकी वजह से सारे बिल्कुल आइसोलेट हो गए, कितने सारे लोग मरे हैं उसके अंदर। और सिर्फ ये साउथ की बात नहीं, ऊपर भी देख लें, पंजाब में भी काफ़ी परेशानी हुई थी, खैबर पख्तूनख्वा में भी काफ़ी परेशानी हुई थी इनको। तो वो इन, इन, इन सारी कहानी की वजह क्या है? वही वजह है कि एटमॉस्फेयर में इतनी ज़्यादा एनर्जी आ गई है कि उसको कहीं ना कहीं तो डंप करना पड़ेगा ना। वो पिछले 2023 2022 के अंदर वो डंप जो हुआ था पाकिस्तान में हुआ था, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान लोगों को पहुंचा है। तो ये है। अब ये एक चीज़ तो खैर, ये खैर पाकिस्तान की अलग बात है, ओमान की बात मैंने पहले भी कही थी कि जहाँ पे लोगों ने देखी नहीं बारिश, कई कई ऐसी जनरेशन होती है जिसने कभी देखी नहीं बारिश कैसे पड़ती है, इतने रेले आए ना पानी के कि बस आ, बहुत उनका हशर हो गया था। चाइना में बहुत बड़ा तूफान बहुत बड़ा तूफान आया था सेंट्रल चाइना में, जिससे उनको भी बहुत ज़्यादा जानी नुकसान हुआ था। Eighth warmest December on record 2020 के अंदर जो सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ी थी विंटर में, जो कभी इतनी गर्मी नहीं पड़ी, तो वो वो रिकॉर्ड ब्रेकिंग है। जर्मनी में दो साल पहले 2021 के अंदर जो फ्लड्स आए थे, वैसे फ्लड्स तो जितने आपने पाकिस्तान में देखे थे 2023 के अंदर, 2022 के अंदर, उससे भी ख़तरनाक फ्लड। और वो जगहें ऐसी हैं कि बहुत ज़्यादा डेंसली पॉपुलेटेड हैं। वो जैसे रूरल सिंध की बात नहीं कर रहा, वो बिल्कुल बहुत ही डेंसली पॉपुलेटेड एरिया, उसमें जो फ्लड्स आए हैं उसकी वजह से इतने यानी मॉडर्न कंट्री के अंदर पूरे पूरे you know areas बह जाना, इतने इतनी ज़्यादा बारिशें हुई, फिर रिवर्स जो है वो ओवरफ्लो हुए थे। वो जगह है जहाँ पे पानी का इतनी कमी हो गई थी कि वहाँ उन्होंने किश्तियाँ चलानी छोड़ दी थी कि पानी नहीं है दरिया के अंदर। फिर जो बरसा है और फिर जो तूफ़ान आया है वो सारा का सारा जो था वो बह गया। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई। अमेरिका में हाईएस्ट नंबर ऑफ हरिकेन, जितने भी तूफ़ान जो सबसे बड़े साइक्लोन जिसे कहते हैं ना, सेंट्रल अमेरिका में एक ऐसी वो है पैथ कि उसके अंदर से बहुत सारे ऐसे हरिकेन आते हैं। 2005 में 28 hurricane, 28, it's a very large number. हर साल में दो आते हैं, तीन आते हैं, चार आते हैं, ये 28। और ऑस्ट्रेलिया की आपको आपने देखा होगा पिछले कई साल से जो फॉरेस्ट फायर हुई है, क्योंकि वहाँ पे बिल्कुल बारिश नहीं तो बिल्कुल ड्राई हो गया है, उसकी वजह से हर साल, अब हर साल हो रहा है ये तो, और बिल्कुल बाज़ जगह वो बिल्कुल एडिलेड वगैरह बड़े बड़े शहरों के करीब तर आ जाती है। तो ये इतनी सारी चीज़ें जहाँ पे कभी स्नो का तसव्वुर नहीं था। अच्छा, ये एक गर्मी और ये अलग एक तरफ साइक्लोन वगैरह एक तरफ, जहाँ इतनी गर्मी होती है जहाँ पे कभी स्नो नहीं पड़ी वहाँ पे स्नो पड़ना शुरू हो गई। दो साल से एथेंस के अंदर और स्पेन में जहाँ पे कभी साल हा साल के बाद एक आध मरतबा पड़ती स्नो, पिछले दो साल से मुस्तकिल पड़ रही है बर्फ़। फ़लस्तीन के अंदर देखें आप, दो साल में कितनी बर्फ़ पड़ी कि वो सारे उन लोग उन लोगों को कुछ तो मज़ा आया, लेकिन फिर जो गरीब गुरबा थे, काफ़ी सारे लोग हैं, उनको बहुत परेशानी उसका उससे सामना करना पड़ा। तो ये सारी जो रिकॉर्ड्स हैं, इस इसका मकसद ये है कि ये पूरा ग्लोबल क्लाइमेट जो है वो चेंज हो रहा है, ग्लोबल क्लाइमेट चेंज हो रहा है। इसका मत इसका सारा वही ताल्लुक़ है जिससे मैंने पहले बात की थी Global Warming से। अब ये कुछ तस्वीरें देखें। अब ये मसला ये है कि ये है, अच्छा ये प्रॉब्लम तो खड़ा हुआ हुआ है, अब उसकी सोर्स क्या है वो भी हमने समझ ली कि सोर्स क्या है, वो कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड है। वो हमारे पास पाकिस्तान में ना तो इतने ज़ख़ायर हैं, थोड़ा बहुत थर का जो कोल मिला है उसकी थोड़ी सी परेशानी है, लेकिन बहरहाल वो है, थोड़ा बहुत है। तेल है थोड़ा सा, थोड़ी सी गैस है, सुई गैस अच्छी खासी थी एक ज़माने, अब थोड़ी घट के रह गई है। तो वो सारा कुछ मिला लें और वो जो 240 मिलियन की आबादी उस पर डिस्ट्रीब्यूट करें तो हमारे पास तो बहुत कम है ऐसा फ्यूल कि जिसकी वजह से हम ज़ाती तौर पे पोल्यूट कर सकें। और भी हरकतें करते हैं उससे कुछ उसको चेंज करें तो शायद फ़ायदा ही होगा, लेकिन जो लोग फ्यूल इस्तेमाल करते हैं वो हम नहीं हैं, वो तो वही बड़ी बड़ी ताकतें हैं, वो बड़े बड़े जो इकानमीज़ हैं, अमेरिका है, यूरोप है, सारा चाइना है, अब इसमें इंडिया भी शामिल हो रहा है। तो ये लोग बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। इसका मतलब जितना पोल्यूशन जो है ऊपर एटमॉस्फेयर में जा रहा है, जो Global Warming कॉज कर रहा है, वो इनकी वजह से है ना। हम लोग तो उसमें जो जिनके ऊपर जो आफत पड़ती है उन लोगों में से हैं। तो वो किसी ने काम कुछ किया और भुगत ये लोग रहे हैं, जैसे आप तस्वीरों में देख रहे हैं, ये 2022 की तस्वीरें हैं। तो इन्होंने क्या किया है ना। अब वो पता है, सारी चीज़ें पता है कि किसने कितना निकाला है पोल्यूशन, कहाँ से आया है पोल्यूशन और पोल्यूशन के असरात क्या हैं और उसका अफेक्ट किन पर पड़ता है। सारी कहानी कोई ढकी छुपी नहीं है, बिल्कुल बहुत ही ओपन सी कहानी है। तो यूनाइटेड नेशन ने एक फ़ंड बनाया, यूनाइटेड नेशन क्लाइमेट फ़ंड। उसका मकसद ये था कि जितने भी ये बड़े लोग हैं ना, अगर इस्तेमाल से बाज नहीं आते हैं तो कम अज़ कम इसमें जितना इस्तेमाल करने से नुकसान पहुंचता है उसको उसकी वैल्यू बनाएं कि कितना वैल्यू है वो इसमें डालें, ताकि वो लोग जैसे पाकिस्तान है, जैसे और भी दूसरे ममालिक हैं, ओमान वगैरह जो हैं, डेवलपिंग नेशंस जो हैं, फिर उनके साथ जो इस तरह का आ, वो वो आफत इन पे आती है तो उसको फिर अजाला करने के लिए कम अज़ कम वो फंड्स मौजूद हैं कि उसमें से लेके कुछ किया जाए। उस फंड में कोई पैसे नहीं है, कोई देने को तैयार नहीं है। वो कहते हैं कि जी आ, किसी बड़े बड़े से उनके गवर्नमेंट वालों से बात करें, वो ये कहते हैं कि ये सब सारी दुनिया पे आफत आई हुई है तो हम पे भी आफत आई हुई है ऐसी। वो फिर एग्जाम्पल बताते हैं कि ये तूफ़ान आ गया, अट्ठाईस तूफ़ान आ गए, तो वो लेकिन उनको अट्ठाईस तूफ़ान आने के बावजूद भी उनमें जितना जानी माली नुकसान होता है ना, वो एक तूफ़ान के बराबर है जो पाकिस्तान में आता है। जितने जानी नुकसान, कितने हज़ारों लोग मर गए थे ना दो हज़ार बाईस के अंदर। तो वो ये थोड़ी सी ग्लोबल सिंपैथी वाली बात होती है, ग्लोबल कंसिडरेशन बात होती है, जो कि कुछ लोगों में होती है, कुछ लोगों में बिल्कुल नहीं होती। उसकी वजह से ज़रा बैलेंस प्रॉब्लम हो जाता है। अगर ये जिस तरह से आ, हमने ट्रीट किया था ओजोन होल वाला प्रॉब्लम, क्या इसको नहीं ट्रीट कर सकते? क्या ऐसे नहीं हो सकता कि हम अपनी जितनी भी एमिशंस हैं उनको कम कर सकें? क्या ऐसे नहीं हो सकता कि अगर एमिशन करना भी है तो उसके लिए कम अज़ कम एक फ़ंड ऐसे मखसूस किया जाए कि उससे जिन लोगों को अफेक्ट पड़ा है उनको उनको थोड़ी सी भला हो जाए। लेकिन इस किस्म का ग्लोबल सोच जो है ना आजकल बहुत कम है।